जहिन दोस्तों मेरा नामे पुशकर और आप देख रहे हैं TechSkru और आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से आप अपने Android फोन के स्क्रीन को अपने TV पे मिरर कर सकते हैं यह जो method आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं यह universal method होगा मतलब कि आपके पास कोई भी Android phone हो और कोई भी smart TV हो आप उस पे अपने phone के स्क्रीन को मिरर कर सकते हैं किसी separate internet connection का आपको requirement नहीं होगा आप अपने Android phone से Wi-Fi hotspot create करेंगे और उससे अपने TV को connect करेंगे इसके अलावा आपको Google Home app का use करना पड़ेगा और आप अपने phone के screen को mirror कर पाएंगे और आज की इस वीडियो में जो हम phone use करने वाले हैं वो है Samsung M01 Core और यह 5000 रुपय का एकदम entry level Android phone है और हमको ऐसा लगता है कि अगर इस phone से यह process complete हो गया मतलब किसी भी phone से हो जाएगा हम यह method पहले try कर चुके हैं और उसमें भी यह properly work करता है तो start करते हैं पूरा process हम आपको detail में दिखाएंगे फिलाल अगर आप मेरे TV screen पे देखें तो यहाँ पे आप clearly देख सकते हैं कि यह जो TV है अभी Samsung M01 Core से connected है और यहाँ पे अगर हम आपको अपना phone का screen दिखाते हैं तो यहाँ पे आप clearly देख सकते हैं कि यह हमारा phone का screen है और यह mobile hotspot enabled है और इसी से हमारा TV जो है फिलाल connected है Samsung M01 Core से आपको अपने phone पे यह Google का home app जो है इसको install कर लेना है ठीक है 17 MB का यह app है easily आप इसको install कर लीजे तो हम इसको फटा-फट से install कर लेते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Google का यह home app है यह Samsung M01 Core में install हो गया है और यह install करने से पहले यह install करने के बाद आपको अपने phone का hotspot create करना है और उससे अपने TV को connect कर लेना है उसके बाद आपको Google Home app जो है उसको open करना है open करने के बाद आपको जो भी होगा वह हम आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं तो यहाँ पर welcome to home लिखा हुआ आ जाएगा और उसके बाद यहाँ पर आपको get started नीचे मिलेगा get started पर आपको tap करना है जो भी email address से आपके phone में login रहेगा वहाँ पर आपको दिख जाएगा और अगर आपको नया account add करना तो आप कर सकते हैं otherwise जो phone में email address दिया हुआ आपका Gmail address दिया हुआ है उस पर already selected रहेगा आपको यहाँ पर simply ok पर tap कर देना है ok पर tap करने के बाद आपको कुछ इस type का interface आएगा और यहाँ पर आपको नीचे टीवी भी अपना जो आप connected है मतलब आपके phone के hotspot से जो टीवी connected है वह आपको यहाँ पर show हो जाएगा ठीक है अब यहाँ पर अगर हम टीवी पर tap करते हैं तो आप देख सकते हैं कि कुछ इस type का option आ जाता है और यहाँ पर नीचे जो है cast my screen you have clearly आपको दिख रहा होगा इसके ओपर हम जैसा ही tap करते हैं उसके बाद यहाँ पर हमको cast screen का option आता है cast screen पन स्क्रें पहलों जैसे ही tap करते हैं और अब आप यहाँ पर तुर्ण को ball पे टाप करते के बाद हैं ठीक, अब हम फोन पे कोई भी screen पर जाते हैं अगर home screen पर जाते हैं तो आप देख सकते हैं कि clearly हमारे TV पे हमारे जो phone का screen है वो mirror हो चुका है So friends ये एकदम simple सा process था जिसमें आपको किसी भी separate internet connection का requirement नहीं होता है और काफी अच्छे तरीके से आपका फोन का स्क्रीन मिरर हो जाता है आपके Android TV पे आप वहाँ पे क्लिरली जो है वो देख सकते हैं और अगर Options का बात करें तो यहाँ पे अगर हम वापस से Google Home App में जाते हैं इस स्क्रीन में तो सकते हैंग्यों को सब्सक्राइबिन सरक्राइबं के और 10 जे व्यू geehr यहाँ स्कूर्ण करने के लिए इसके अलावा यहाँ पापको डृइजिंश सब्सक्राइबे यहाँ जो करना फोन का ओप्सेन होजाता है तो फेंट्स आप इस वीडियो में देखें किस तरीके से आप अपने Android phone का screen जो है अपने smart TV पर mirror कर सकते हैं बहुत ही simple है कोई separate internet connection का requirement नहीं है Google Home app और आपके phone में अगर internet है तो Wi-Fi hotspot के मदद से अगर आप अपने smart TV को connect कर लेते हैं तो आप easily जो है किसी भी Android phone के screen को mirror कर सकते हैं अब यह Chromecast feature नहीं है Chromecast feature होने के लिए आपके TV में भी built-in Chromecast होना चाहिए और जो supported apps है like YouTube, Netflix, Amazon Prime, Hotstar इन सब में आपको Chromecast का feature मिलता है और उसके मदद से आप Chromecast कर सकते हैं अपने TV पर उसके उपर अल्रेड़ी हम बहुत सार वीडियो पहले बना चुके हैं तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को like कीजेगा इस process को करने में अगर कोई problem आता है आपके अपने Android phone के साथ तो आप comment section में बता सकते हैं बागी हम लोग मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक टेक्नोजी के इस्तमाल एक लिमिट में कीजिए देखने के लिए आपका धन्यवाद और अगर आप अभी तक वीडियो पे हैं तो वीडियो को like करना और चानल को subscribe करना मत भूलिए का अपने friends और family में share कर सकते हैं because यह सब process जो है बिल्कुल free है